और फिर जो विराट स्वरूप में एक चेहरे से सभी आत्माएँ उनके मुख के अंदर प्रवेश कर रही थे, उसको देख करके अर्जुन कहते हैं, इस उग्र रूप को धारण करने वाले आप कौन हो? मैं जानना चाहता हूँ कि आप आदि पुरुष कौन हो। मैं आपको और आपकी प्रवृत्ति को जानना चाहता हूँ। तो उस आदि पुरुष को भी जानना चाहते हैं अर्जुन, और उस सर्वसमर्थ परमात्मा की प्रवृत्ति को भी जानना चाहते हैं। तब भगवान कहते हैं, मैं लोकों का नाश करने वाला महाकाल हूँ, इसीलिए हे अर्जुन तुम उठ खड़े हो जाओ और यश को प्राप्त करो। ये सब पहले से ही मेरे द्वारा मारे जा चुके हैं, तुम केवल निमित्त ही बनो। भगवान कहते मैं महाकाल स्वरूप हूँ, सारे सृष्टि के परिवर्तन करने अर्थ आया, और इसीलिए तुम उठो, अभी खड़े हो जाओ, युद्ध के लिए तैयार हो जाओ, निमित्त बन जाओ, अपने आप को निमित्त समझो और हर कर्म करना है। और इसीलिए भगवान ने दोनों ही स्वरूप को स्पष्ट कर दिया, एक उनका वास्तविक स्वरूप और दूसरा जिनमें वो अवतरित हुए हैं वो स्वरूप कि जिनके इतने सारे चेहरे विराट रूप में जो दिखाए, यानी जो श्री कृष्ण ने कहा कि मैं पुनर्जन्म में आने वाला हूं। दूसरे अध्याय में जब अर्जुन से कहा कि हे अर्जुन, तेरे भी बहुत जन्म है, मेरे भी बहुत जन्म है, ये राजे लोगों के भी बहुत जन्म है, और न कोई काल ऐसा होगा कि जब तुम नहीं रहोगे, मैं नहीं रहूंगा, या ये राजे लोग नहीं रहेंगे। यानी यहाँ समय के साथ उनके इतने जो पुनर्जन्म है, विभिन्न स्वरूप के साथ में इस संसार के खेल में वो जो पार्ट बजाएंगे अर्जुन के साथ भी, तो वो स्वरूप और जो अजन्मा अव्यक्त स्वरूप परमात्मा का, वो अजन्मा अव्यक्त परमात्मा किस तरह से अवतरित होते हैं, जब श्री कृष्ण के साधारण स्वरूप यानी नर स्वरूप, इसीलिए कहा जाता है नर ऐसी करनी करे जो नर नारायण बने, यानी नारायण का जो साधारण स्वरूप, नर स्वरूप, जिसमें परमात्मा ने दिव्य अवतरण किया है, तो वो अनेक पुनर्जन्म युक्त विराट स्वरूप दिखाया। तो दोनों ही स्वरूप स्पष्ट हो गया, अजन्मा किस तरह से अवतरित होते और किसमें अवतरित होते हैं, ये महत्वपूर्ण बात है। तो श्री कृष्ण के साधारण स्वरूप में अवतरित होते हैं। फिर बहुत सुंदर आगे बात कही है, इस उग्र रूप को धारण करने का उद्देश्य भगवान का क्या है कि जो चेहरे से सभी आत्माएँ जा रही है, उसके लिए, उसके संदर्भ में भगवान कहते हैं कि इस उग्र रूप को धारण करने का उद्देश्य समस्त नकारात्मक शक्तियों का नाश करना है। अधर्मियों की शक्ति और सामर्थ्य कितना ही अधिक क्यों न हो, कितना सत्य ये बात कही है कि इस संसार के अंदर अधर्मियों की शक्ति और सामर्थ्य कितना भी अधिक क्यों न हो, लोक क्षयकारी महाकाल की शक्ति ने पहले ही उन्हें मार दिया है, समाप्त कर दिया है। वैसे भी आज की दुनिया के अंदर देखा जाता है कि कोई व्यक्ति जो बहुत अधर्मी होता है, दूसरों को बहुत कष्ट देता है, वो भीतर से एकदम खोखला होता है। नकारात्मक शक्तियों वाला व्यक्ति बाहर से कितना भी अपने बल का प्रदर्शन कर दे दूसरों को डराने के लिए, लेकिन अंदर में वो खोखला है। तो जो खोखलापन है वो पहले से ही मारा जा चुका है। और इसीलिए भगवान भी यही बात स्पष्ट करने का प्रयत्न करते हैं कि नकारात्मक शक्ति वाला व्यक्ति या नकारात्मक शक्तियों से भरपूर व्यक्ति जो है, लोक क्षयकारी महाकाल की शक्ति ने पहले ही उन्हें मार दिया है।
भगवान का लोक संहारकारी भाव उनके लोक कल्याणकारी भाव ही है, क्योंकि उनका विनाश करके ही ये संसार का कल्याण करते हैं परमात्मा। तो ये नहीं कह सकते हैं कि भगवान लोक संहारकारी क्यों है, इतना पाप हो जाएगा, इतने लोगों का विनाश करना। नहीं, लोक संहारकारी स्वरूप ही लोक कल्याणकारी है, क्योंकि तभी ये संसार का कल्याण होता है। इसलिए भगवान इस बात को भी स्पष्ट कर देते हैं कि पुनर्निर्माण, ये संसार के पुनर्निर्माण के इस कार्य को करने के लिए वह अकेला ही समर्थ है। परंतु फिर भी वो अर्जुन को निमित्त बनाना क्यों चाहते हैं? और इसलिए सर्वकालीन मनुष्य के प्रतिनिधि अर्जुन को ये उपदेश दिया जाता है कि वह निर्भय होकर अपने जीवन में कर्तव्य का पालन करें। पुनरुत्थान के साथ सहयोग करके अर्जुन निश्चित सफलता का केवल साथ ही दे रहा है। इस संसार को पुनर्निर्माण करने के लिए, अधर्मों को नाश करके नकारात्मक शक्तियों का विनाश करने के लिए अर्जुन तो केवल सहयोग दे रहा है भगवान को। और वो अर्जुन अगर सर्वकालीन मनुष्य का प्रतिनिधि है तो भगवान का उपदेश हम सभी आत्माओं के लिए भी यही है कि हे मानव, तुम किस ओर जाना चाहते हो? भगवान के सहयोगी बनना चाहते हो या इस महाविनाश का ही एक हिस्सा बनना चाहते हैं? इंग्लिश में बहुत सुंदर ये बात कही हुई है कि either you are part of destruction और either you are part of construction. किस ओर जाना चाहते हैं? मेरे सामने ये दो रास्ते हैं, उसका चुनाव मुझे करना है कि मैं निर्माण के कार्य में ईश्वर के सहयोगी बन जाऊं या इस महाविनाश का ही एक हिस्सा बन जाऊं, खुदाई खिदमतगार बन जाऊं या विनाश का शिकार बनूं। क्या बनना चाहते हैं? समस्या स्वरूप या समाधान स्वरूप?
ईश्वर समाधान अकेला करने में समर्थ है, लेकिन फिर भी वो यश मनुष्य को देना चाहता है, ताकि जो कर्म अगर मनुष्य करेगा उसके फल स्वरूप उसको उस दुनिया के अंदर स्थान प्राप्त होगा। तो इसीलिए मनुष्य को उत्थान की ओर ले जाने के लिए, उससे कर्तव्य करने के लिए, भगवान का सहयोगी बनने के लिए विश्व परिवर्तन के कार्य में या विश्व नवनिर्माण के कार्य में भगवान सारा यश मनुष्य को देना चाहते हैं। और इसीलिए सर्वकालीन मनुष्य का प्रतिनिधि अर्जुन को कहते हैं, उठ जा, खड़े हो जाओ और अपने कर्तव्य का पालन करो। ईश्वर का सहयोगी बनने का सौभाग्य इस जन्म में अगर प्राप्त होता है तो इससे अच्छा और क्या हो सकता है। किसी तरह भी ईश्वर के कार्य में हमारा ये जीवन सफल हो जाए, उससे बड़ा सौभाग्य और क्या हो सकता है। तो कितना सुंदर तरीके से अर्जुन को भी सहयोगी बनने के लिए भगवान आवाहन करते हैं। यानी हम सभी मनुष्य का भी परमात्मा इस वक्त आवाहन कर रहे हैं, विश्व नवनिर्माण, संसार परिवर्तन के या इस महाविनाश के समय जो दिव्य परिवर्तन होता है, अधर्म का नाश और सतधर्म की पुनः स्थापना के लिए सहयोगी बनने के लिए भगवान ऑफर कर रहा है। तो ये ऑफर लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए?